नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vimal Kumar from FB4i Classes Mansarovar Jaipur से। बेटा प्रीवियस क्लास में हमने स्पेशल काइंड्स ऑफ फंक्शन पढ़े थे, उससे पहले हमने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पढ़ चुके हैं। ये हमारी सीरीज चली आ रही है जिसके अंदर हम सेट, relation, फंक्शन सब कुछ स्टार्ट कर रखे हैं। सेट हमने सबसे पहले पढ़ लिया, उसके बाद हमने रिलेशंस को पढ़ लिया। अब हम रिलेशन की हेल्प से ही किसके अंदर एंटर कर चुके हैं, फंक्शन के अंदर एंटर कर चुके हैं। तो बेटा आज से जो मेरा टॉपिक स्टार्ट होने वाला है, ये मैं पहले बता दूं आपको कि ये जो भी क्लासेस रहेगी वो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के लिए होगी। मोस्टली मैं पढ़ाऊंगा इंग्लिश के अंदर, लेकिन जो टर्म्स होती है उनको मैं हिंदी में यूज करूंगा। पहली बात यहाँ के लिए। अब आगे बढ़ रहे हैं हम, तो classification of function पढ़ने से पहले मैं आपको एक बार प्रीवियस बता दूं कुछ कुछ कि जो हमने रिलेशन पढ़ा था, रिलेशन के अंदर क्या होता है कि किसी सेट के कुछ एलिमेंटों का किसी दूसरे सेट के कुछ एलिमेंटों के साथ किस तरीके से रिलेशन होता है, किस तरीके से उनकी मैपिंग होती है, वो ये बहुत कंफ्यूजिंग रहता है। बच्चे बहुत परेशान रहते हैं, बोर्ड लेवल वाले बच्चे भी। और मैं इस क्लास को आज जो क्लासेस रहेगी हमारी, मैं इसको जेई लेवल तक के और बहुत सारे अलग अलग कॉन्सेप्ट्स आपको बताने वाला हूँ। ये हो गई बात क्लियर। चलो तो बेटा इससे पहले हम आज हमारे देखो, आपने बहुत बार सुना होगा कि one-one function क्या होता है, मैनी वन फंक्शन क्या होता है, ऑन टू क्या होता है, इन टू क्या होता है, कब कोई फंक्शन, कब कोई relation फंक्शन बनता है, ये हमने डिस्कस कर लिया है कि किन किन कंडीशंस में कोई relation फंक्शन में बोला जा सकता है कि ये रिलेशन एक फंक्शन है। तो लास्ट क्लास में बेटा अपन ने स्पेशल काइंड ऑफ के फंक्शंस की डोमेन रेंज और उनके ग्राफ देख लिए थे। आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज है। अब आपको पता चल चुका कि फंक्शन क्या होता है। फंक्शन एक ऐसी मशीन जैसा मान सकता हूं जिसके अंदर डोमेन होती है, जो उसके इनपुट होते हैं, और उसके बाद उसकी जो रेंज मिलती है वो उसके आउटपुट होते हैं। बेटा आपके सामने सबसे पहले लिखा हुआ है एल्जेब्रिक ऑपरेशन, ठीक है। एल्जेब्रिक ऑपरेशन किसका, सेट का। एल्जेब्रिक ऑपरेशन ऑफ फंक्शन, जो एल्जेब्रिक ऑपरेशन होते हैं फंक्शन का वो हम देखेंगे। उसके अलावा इक्वल और आइडेंटिकल फंक्शन कौन सा होता है वो हम डिस्कस करेंगे। एक चीज आती है ऑड एंड इवन फंक्शन। बेटा जो बच्चे अभी ट्वेल्थ क्लास में है, ठीक है, ये चैप्टर किसमें आता है, ट्वेल्थ क्लास के अंदर आता है, तो उसमें बहुत काइंड्स के फंक्शंस यहाँ पे सिलेबस में जो है वो वहाँ पे बुक में नहीं है। लेकिन जब आप किसी और एग्जाम की तैयारी करते हो, जैसे आप सीयूईटी दोगे, आप एनडीए की तैयारी करते हो, जेईई की तैयारी करोगे, तो जो जो आपको यहाँ पे फंक्शंस मिलने वाले हैं वो वहाँ पे आपको आएंगे। तो आप यहाँ पे एक बार अपना अच्छे से नोट्स बना लो कि अपन क्या करने वाले हैं। बिल्कुल चीजें, हर चीज को मैंने डिटेल से समझा रखा है यहाँ पे, तो मेरे साथ बने रहिए। ऑड एंड इवन फंक्शन, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो एल्जेब्रिक ऑपरेशन, बेटा ऑपरेशन का मतलब एल्जेब्रिक ऑपरेशन मान लो समझो ऐसे कि जो हम अपन ये प्लस माइनस करते हैं तो इसको बोलते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन। ये एल्जेब्रा के अंदर यूज करेंगे तो ये एल्जेब्रिक ऑपरेशन हो जाता है, ठीक है। चलो सबसे पहले आता है, देखो अगर दो function f plus minus g of x इस तरीके से आपको गिवन हो तो आप इनको अलग अलग करके एफ ऑफ एक्स बीच में प्लस माइनस लगा के जी ऑफ एक्स लिख सकते हो। इसके लिए कंडीशन है, कब लिख सकते हो, जब domain in each case A intersection B, मतलब मान लो कि आपके सामने एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, ठीक है, इसकी जो डोमेन है, इसकी डोमेन सर ने क्या बोली, इसकी डोमेन है कैपिटल ए। ये function plus minus g of x, ये फंक्शन है, इसकी डोमेन क्या है, इसकी डोमेन है बी। बेटा ये दोनों देखो, दो फंक्शंस को जब ऐड करते हैं तो भी एक फंक्शन ही मिलता है। जैसे मानो कि मैंने एक लिखा sine x plus x square, तो बेटा एक्स स्क्वायर एक एल्जेब्रिक फंक्शन है, साइन एक्स मेरा क्या है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। दोनों फंक्शनों को मैंने ऐड किया तो नया मेरा next function f of x मिला, ठीक है। तो इसकी डोमेन मतलब ए फंक्शन की एफ ऑफ एक्स की डोमेन ए मानी मैंने, और इसकी जो डोमेन हम कितना अज्यूम कर रहे हैं, इसकी डोमेन को हम बी अज्यूम कर रहे हैं। तो ये फंक्शन एग्जिस्ट होगा कब, जब इन दोनों की डोमेन का इंटरसेक्शन एग्जिस्ट होगा। ये देखो क्या लिखा हुआ है, in each domain of A intersection B. मैंने डी मॉर्गन्स लॉ में इंटरसेक्शन यूनियन क्या होता है हमने सेट थ्योरी में डिस्कस कर लिया है, अगर किसी बच्चे का रह गया हो तो आप देख सकता है। अगर दो फंक्शन आपके सामने एफ ऑफ एक्स मल्टीप्लाई यहाँ पे जी ऑफ एक्स लिखा हुआ है, ठीक है, जैसे मानो x square into sine x, ऐसे मानो, तो ये दो फंक्शन हो गए, ये दोनों फंक्शन मल्टीप्लाई हो गए। हाँ, तो आप इनको अलग अलग भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, और इसके लिए भी क्या है, इनकी डोमेन ए इंटरसेक्शन बी में एग्जिस्ट करनी चाहिए। अब आ रही है बात थर्ड केस, अगर हम दो फंक्शनों को डिवाइड करें तो, तो बेटा देखो अगर दो फंक्शनों को आप डिवाइड करोगे तो आप डिवाइड कर सकते हो, लेकिन जो एफ ऑफ एक्स अपॉन ये जी ऑफ एक्स है, मान लो मैं लिखता हूँ y equals to sine x upon x square. Clear हो गई बात बेटा। डोमेन रेंज अपन ने डिस्कस कर लिया है, बहुत अच्छे से डिस्कस किया है, क्या डोमेन होती है क्या रेंज होती है। तो ये फंक्शन सिंपल सी बात आपको पता चल गया कि ये x not equals to zero पर एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि डिनोमिनेटर में कभी भी जीरो नहीं आना चाहिए। तो देखो ये एक फंक्शन है, ये ऊपर एफ ऑफ एक्स मान लिया, मैं इसको जी ऑफ एक्स मान लिया, ये रहा मेरा f of x upon g of x. ये कब एग्जिस्ट करेगा, जब इसकी डोमेन ए इंटरसेक्शन बी में तो हो, जो ऊपर वाले दोनों केसों में थी, लेकिन उसमें से जी ऑफ एक्स जहां पर जीरो हो रहा है वो हटा दो, तो ये मैंने डोमेन में से x not equals to zero हटा दिया। ये थे मेरे फंक्शंस के ऊपर ऑपरेशंस लगाना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है मेरे पास इक्वल और आइडेंटिकल फंक्शन। तो बेटा इक्वल देखो, आप हर चीज के नोट्स बनाते जाओ, मैंने बहुत अलग अलग बुक से, बहुत अलग अलग नोट से, खुद के नोट से, बुक से, ये सब एक साथ लाके आपके लिए शॉर्ट में लिखा है ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। डोमेन रेंज सब कुछ डिस्कस कर रखा है, बस अपन क्या है एक बार चीजों को कवर कर रहे हैं ताकि अगर कभी हमें सामने कुछ ऐसा स्टेटमेंट मिले तो हम उनको आसानी से समझ सके। Two function f and g, दो फंक्शन है, are said to be equal. दो फंक्शन इक्वल कब होंगे, जैसे मानो मैंने लिखा आपके सामने f of x equals to x square और g of x equals to sine x. तो बेटा अगर मैं आपके सामने लिख दूं x square equals to sine x, तो ये दोनों फंक्शन कब इक्वल बोल सकता हूं, जब इसकी डोमेन जो एक्स स्क्वायर की डोमेन है वो है आर और इसकी डोमेन जी की डोमेन, इसकी डोमेन भी क्या होती है आर। तो इन दोनों को फंक्शन को एक कंडीशन के ऊपर मैं इक्वल बोल सकता हूं। कौन सी वो कंडीशन है, x इक्वल्स टू जीरो एक ऐसी वैल्यू है जो जीरो का square equals to sine zero. देखो जीरो का स्क्वायर भी जीरो आया और साइन जीरो भी कितना होता है जीरो। इस तरीके से आप समझ सकते हो कि इन दोनों फंक्शनों को एक पर्टिकुलर केस, एक पर्टिकुलर वैल्यू पर इनको क्या बोल सकते हैं, इक्वल बोल सकते हैं। The range of f equals to range of g, ये भी होनी चाहिए। पहली कंडीशन फिलफुल हो गई, उसके बाद दूसरी कंडीशन अपने आप लगनी चाहिए इक्वल और आइडेंटिकल फंक्शन को। तो ये देखो आपने x बराबर जीरो रखा तो जीरो ही मिला और साइन ऑफ जीरो पे भी जीरो मिला, मतलब ये इसकी डोमेन हो गई और इसकी रेंज हो गई। आउटपुट इनपुट बराबर बराबर आ रहे हैं, हाँ, तो इन फंक्शनों को क्या बोल सकते हैं, पर्टिकुलर केस के ऊपर इक्वल और आइडेंटिकल बोल सकते हैं। नेक्स्ट है बेटा आपके सामने ऑड इवन फंक्शन। देखो ऑड इवन बेटा ऐसा समझो, इसको हिंदी में बोलते हैं विषम फलन, देख लो इसको बोलते हैं विषम, विषम फलन, इसको बोलते हैं समफलन। बेटा एक बार सुनो, ऑड इवन का मतलब जैसे मान लो कि मेरे पास माइनस वन है, अगर मैंने इसकी पावर टू रखी तो इसकी वैल्यू कितनी आई प्लस वन। अगर मैंने इस माइनस वन की पावर थ्री रखी तो कितनी आई माइनस वन। आपको ये तो सब पता है। अब ऑड और इवन फंक्शन आप नोट्स भी लिख सकते हो। देखो माई एफ ऑफ माइनस एक्स, अगर आपने किसी फंक्शन में, ये मान लो आपके पास एफ ऑफ एक्स था एक्स स्क्वायर और एफ ऑफ, हाँ ठीक है, f of x x square, अब अगर आपने x को माइनस एक्स से रिप्लेस किया, f ऑफ x में x को माइनस एक्स से अगर रिप्लेस किया और वापस आपको पुराना फंक्शन f ऑफ x मिल जाए, चलो x माइनस एक्स मेरे पास ये था, जैसे समझो इसको एग्जांपल को, इधर मेरे पास था f of x equals to x square, मैंने x को रिप्लेस किया माइनस एक्स से, तो मेरा ये रिप्लेसमेंट माइनस एक्स स्क्वायर हुआ, माइनस एक्स का स्क्वायर भी कितना होता है प्लस एक्स, मतलब ये f ऑफ एक्स और ये f ऑफ माइनस एक्स दोनों बराबर आए। इस फंक्शन को क्या बोलूंगा मैं, इवन फंक्शन बोलूंगा। ऐसे भी समझ सकते हो, जब स्क्वायर होता है तो माइनस का स्क्वायर प्लस आ जाता है, मतलब फंक्शन की वैल्यू वापस फंक्शन आ जाती है, इसीलिए इसको इवन बोलते हैं। अब सब आई समझ में? हाँ सर। अब देखते हैं अपन ऑड के बारे में। बेटा ऑड क्या होता है, अगर मैं मान लूं कि मैंने f ऑफ एक्स को माइनस एक्स से रिप्लेस किया, चलो इसका एग्जाम्पल भी इधर समझा देता हूं मैं आपको। F ऑफ एक्स है मेरे पास साइन एक्स, मैंने x को माइनस एक्स से रिप्लेस किया तो ये हो गया साइन ऑफ माइनस एक्स। बेटा साइन माइनस थीटा याद करो अपनी इलेवेंथ की कहानी, sine minus theta equals to minus sine theta होता है, तो ये आ गया माइनस साइन एक्स। आई बात समझ में? तो x को जब आपने, अब देखो f ऑफ एक्स कितना था साइन एक्स और f ऑफ माइनस एक्स कितना आया माइनस साइन एक्स, इस कंडीशन में इस फंक्शन को मैं क्या बोलूंगा, ऑड फंक्शन बोलूंगा। ट्रिग्नोमेट्री भी देख सकते हो आप इसमें थोड़ी, जैसे आपको पता है दो फंक्शन ऐसे होते हैं, cos minus theta equals to plus cos theta होता है और sec minus theta equals to plus sec theta होता है। मतलब कॉस और उसका रेसिप्रोकल सेक थीटा दोनों इवन फंक्शन होते हैं। इसके अलावा sine theta, cot theta, tan theta और कोसेक थीटा जो होता है वो सारे ऑड फंक्शन होते हैं। बेटा यहाँ पे कुछ आपके सामने स्पेशल नोट लिखा हुआ है, ये आप नोट कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, देख लो आप। ये ऑड इवन जहां जहां आते हैं बहुत प्रॉब्लम देते हैं आपको, तो आप अपनी सारी इंफॉर्मेशन को लिख सकते हो, इस पे नोट्स बना सकते हो, और मैं बहुत अलग अलग शॉर्ट नोट्स में लेके आया हूँ। अब फंक्शन देखो बेटा, क्या तो अभी आप, आपने क्या देखा, कोई फंक्शन ऑड भी है और कोई फंक्शन इवन भी है, ठीक है। तो अ फंक्शन may neither be even, ना ही इवन हो और ना ही ऑड हो, ठीक है, ये बात याद रहेगी, समझ में आई। A function may neither be even nor be odd, ठीक है। Inverse of a even function is not define, याद रखना किसी भी इवन फंक्शन का इनवर्स नॉट डिफाइन रहता है, ठीक है। एवरी इवन फंक्शन, जो भी इवन फंक्शन है, function symmetric about y axis, आई बात समझ में? जैसे इसका एग्जांपल समझा सकता हूं मैं आपको, ये देखो मैंने अभी अभी कौन सा फंक्शन बताया, cos x बताया था ना, ये क्या बताया था मैंने, इवन फंक्शन बताया था। मैंने क्या बताया था, sin x, ये क्या बताया था मैंने, ऑड फंक्शन बताया था, ठीक है। अब देखते जाओ बेटा, sin x का ग्राफ कुछ इस तरीके का होता था, हाँ सर, और cos x का ग्राफ भी इधर बना देता हूं मैं आपके सामने। Cos x का ग्राफ कुछ इस तरीके से रहता था, क्लियर। तो हमारा जो नोट एक बार ही देखते हैं पहले, even function symmetric, symmetric even function का जो ग्राफ है वो सिमेट्रिक होगा किसके अबाउट में, y axis के अबाउट में, y axis के अबाउट में। याद करो इसे मिरर की तरह चेक करना है, अगर दोनों तरफ सेम चीजें दिखती है तो उसको सिमेट्रिक बोलते हैं अपन, हाँ सर। तो every even function symmetric about y axis and every odd function symmetric about origin. Origin को हिंदी में बोलते हैं मूल बिंदु, ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। चलो इसको देखते हैं अपन, क्या सही बात है क्या ये। बेटा ये है मेरा sin x का ग्राफ और ये है मेरा cos x का ग्राफ। देखो सर जिसके y मतलब ये sin x क्या है मेरा ऑड फंक्शन, ये मेरा कौन सा फंक्शन हुआ, इवन फंक्शन हुआ, ठीक है। अब देखो ऑड फंक्शन का सर ने ग्राफ बनाया, ये बना दिया, ये इस तरीके से इधर चलता है। सर ने यहाँ पे y इक्वल्स टू ओरिजिन, ये रहा ओरिजिन, ओरिजिन के अबाउट चेक करो आप, ओरिजिन के जैसे इस तरफ जा रहा है उतना ही नीचे की तरफ सिमेट्रिक हो रहा है क्या, हाँ सर। तो odd function symmetric about origin, ये देखो कौन सा एक्सिस है, y axis, ये कौन सा फंक्शन है, cos x। Cos x का जब मैं ग्राफ देखता हूं तो ऐसे देखो y axis को यहाँ पे रख के चेक करूं, क्या दोनों तरफ सेम मिरर इमेज बन रही है क्या, हाँ सर। तो जो भी मेरे इवन फंक्शन होते हैं वो वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक हो सकते हैं, होते हैं, और ऑड फंक्शन जो होते हैं वो ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक होते हैं। आप ये चीजें देख सकते हो बेटा, सिंपल सी बात कि जब भी आपको कोई ग्राफ मिलेगा तो आप उस ग्राफ को देखकर ही ये बता सकते हो कि कौन सा फंक्शन ऑड रहेगा और कौन सा फंक्शन इवन रहेगा। अपन ने अब तक तीन एल्जेब्रिक ऑपरेशन देखे हैं, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं हम बेटा क्लासिफिकेशन। आज मैं सिर्फ आपको क्लासिफिकेशन बता रहा हूँ, नेक्स्ट क्लास में हम क्लासिफिकेशन को बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग रहते हैं और जे डबल ई के अंदर बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो देखो classification of function, बेटा आज तक आपने सुना होगा मैपिंग, मैपिंग, ठीक है। तो हिंदी मीडियम में इनके नाम थोड़े अटपटे से होते हैं, ठीक है, वो भी मैं आपको बता दूंगा एक बार। लेकिन मैपिंग क्या होती है? मैपिंग का मतलब ये होता है कि अगर किसी रिलेशन, अगर रिलेशन होगा तो उसके लिए दो सेट होंगे, एक सेट का दूसरे सेट से कैसा रिलेशन है, मतलब किस तरीके से एलिमेंट इमेज बना रहे हैं। अपन ने मैपिंग पढ़ी थी, आप मैपिंग भी देख सकते हो वहां पे जाके, ठीक है। मैंने सब कुछ बता रखा है डिटेल में, एक एक चीज को एक्सप्लोर कर रखा है। ये देखो classification of function, बेटा अभी सिर्फ मैं क्लासिफिकेशन बताता हूं कि फंक्शन होता है, कोई भी फंक्शन है तो वो रिलेशन होगा नहीं होगा, हमने डिस्कस कर लिया है क्या क्या होता है। इससे पहले हमने फंक्शन के एल्जेब्रिक ऑपरेशन देख लिए, उसके ऊपर जो जो हमने चेक कर सकते हैं, एल्जेब्रिक ऑपरेशन देखे, इक्वल और इक्वल फंक्शन देखा और इवन फंक्शन देखे। अब देखो नेक्स्ट बेटा, कोई भी फंक्शन होगा वो इन चार ही तरीकों का रहेगा। इन चार तरीकों में भी अलग अलग नाम होते हैं, बहुत कंफ्यूज करती है ये चीजें। इंजेक्टिव मैपिंग क्या होती है, सर्जेक्टिव मैपिंग क्या होती है। मैपिंग करना तो मैंने सिखा दिया आपको कि किसी सेट के अंदर कोई भी एक एलिमेंट दूसरे सेट से किस तरीके के ऑर्डर्ड पेयर बना रहा है, ऑर्डर्ड पेयर वाली कहानी याद रखना। one-one function, सबसे पहले एक फंक्शन आता है one one function. Second number पे आता है मेरे पास मैनी वन फंक्शन, उसके बाद आता है ऑन टू और उसके बाद आता है इन टू, ठीक है। इस क्लास के अंदर बेटा देखो one-one function को एक और अलग से नाम दिया जाता है जिसको बोलते हैं इंजेक्टिव मैपिंग। किसको क्या बोलते हैं? इंजेक्टिव मैपिंग। आप नोट कर सकते हो सब चीजें। और मैनी वन फंक्शन को कुछ नहीं बोलेंगे, इंजेक्टिव नहीं, सर्जेक्टिव नहीं, इसको क्या बोलेंगे? Not injective. Surjective का एक नया नाम सुन लो आपसे, नॉट इंजेक्टिव। क्या है ये पता नहीं, लेकिन ये इंजेक्टिव नहीं है, मैनी वन का नाम हुआ, ठीक है। ऑन टू का हुआ सर्जेक्टिव। एक फंक्शन होता है फोर्थ नंबर पे इनटू, तो ये दोनों एक अलग से समझ लेना, one one many one, onto into ऐसे बोल सकते हो। वन वन को हिंदी में एकाइकी बोलते हैं, आपको बता दूं मैं, एकाइकी। मैनी वन को बोलते हैं बहु एकाइकी। चलो ये हिंदी में भी हो गया काम, ठीक है। तो याद रखना one one function injective mapping, many one function कुछ पता नहीं, बस इंजेक्टिव मैपिंग नहीं है। ऑन टू फंक्शन को बोलेंगे सर्जेक्टिव और इनटू को बोलेंगे नॉट सर्जेक्टिव। इतनी सी बात अभी सुन लो, ये चीजें बार बार रिवाइज करनी पड़ती हैं जब जाके दिमाग में फिट होती है। नेक्स्ट क्लास में बेटा हम जो डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट के साथ रिलेशन बनाता है। इसके अलावा हम बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं, किस तरीके से फंक्शन को देखकर हम बता सकते हैं कि वो मैनी वन होगा, ऑन टू होगा, इन टू होगा, जो भी है, ठीक है।
तो आज की क्लास आपके लिए यूजफुल रही होगी। ये फंक्शन की क्लास है, ये आपका फाउंडेशन एक तरीके से समझ सकते हो कि जितना इन क्लासों में जो कॉन्सेप्ट बताए जा रहे हैं उनको दिमाग में बैठाओगे उतनी अच्छे से क्लैरिटी आएगी आपको फंक्शंस में। बेटा फंक्शन एक one of the most important chapter होता है आपके जेई के अंदर भी, आप किसी स्टेट एग्जाम के लिए भी, आप कोई सा भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दोगे वहाँ के लिए भी, और आपके बोर्ड एग्जाम के लिए भी। थैंक यू। मैं हूँ Vimal Kumar from FB4i Classes Mansarovar Jaipur से। धन्यवाद।